असलाम लेकुम मैं हूँ जिया और वेलकम करता हूँ आपको यूट्यूब चैनल बे दोस्तो आज की वीडियो में मैं जिस इंसेक्टिसाइड के बारे में बताने वाला हूँ उसका नाम है लिफिनिरॉन लिफिनिरॉन वैसे तो एक इंसेक्टिसाइड है लेकिन अपने मोड से इंसेक्ट पैस के अगेंज और किस तरह से अपलाई कर सकते हैं दोस्तो बॉटल पे भी आपको लिफिनिरॉन ही लिखावा नदर आ रहा है लेकिन बहुत सारी कंपनी यहाँ पे अपना ब्रैंड नेम लिखते हैं लेकिन हमारा जो काम है वो हमने देखना होता है कि इसका एक्टिव इंग्रीडिन्ट क्या है तो इसका आप एक्टिव इंग्रीडिन्ट देखें लिफिनिरॉन ही है और इसी से आप जो है किसी भी केमिकल की पहचान करते हैं कि यह केमिकल में जो एक्टिव इंग्रीडिन्ट है वो क्या है दोस्तों मैंने आपको पहले बता है कि करी इनस्यक्तिकी साइड है लेकिन जो इसका दूसरा नाम भी है जिस नाम से मतलुक्त है आई ज्यार मतलब कि इनसेकte ग्रोध रेगुलेटर तोाज मैं आपको इसका डिफरेंस भी बताऊँ कि इंसेक्टिसाइड क्या होता है और IGR इंसेक्ट ग्रोथ रेगुलेटर वो हम किसे कहते हैं तो दोस्तों मेरी अपने पहले वीडियो भी देखियोंगी उसमें हम डिफरेंट इंसेक्टिसाइड के बारे बता चुके हैं जैसा के लेमडा, साइपरमेथ्रीन, डेल्टेमेथ इंसेक्टिसाइड हैं कि जब हम इसको किसी भी इंसेक्ट पेस्ट क्या अपलाई करते हैं चाहे वह कॉंटेक्टिसाइड हो या सिस्टमिक हो तो एप्लीकेशन के बाद वह इंसेक्ट को पैरलाइज कर देता है, मतलब ऑन दासपॉट किल कर देता है लेकिन जो लिफिन रॉन है ये उनसे डिफरेंट इसलिए है कि ये इंसेक को अन दा स्पोर्ट किल नहीं करता बलके ये इंसेक की काइटिन की जो प्रोडेक्शन है उसको स्टॉप कर देता है इसमीन कि इंसेक की डिफरेंट स्टेजिस होती है कि एक stage से दूसी stage में जाता है तो वो ये लिफिनरोरन insect को उसी जगा पे inhibit कर देता है रोक देता है तो जैसे ही insect molting form में जाता है तो insect paralysis हो जाता है और जब आप इसको apply करते हैं तो आप कुछ घंडों के बाद देखेंगे के insect pest जो हता है वो feeding करना चोड़ देता है और आपको ऐसे लएगा कि इसके उपर कुछ असर होना स्टार्ट हो गया है उसके बाद इंसेक जो है मॉल्टिंग अपनी जो है स्टेज चेंड करना चाहता है लेकिन वो चेंड नहीं कर पाता जिसकी वाइसे उसकी डेथ हो जाती है दोस्तों अगर केमिकल ग्रूप की बात करें तो ये बेंजुलेरा ग्रूप से बिलॉंग करता है और ये भी इसी फॉर्म में होते हैं इसी मीन्स इमल्सिफाइबल कंसंटेड और आप इसको वाटर के साथ एजली डिजॉल्व करके अप्लाई कर सकते है और अगर मॉड अफे के बात करें तो ये कॉंटेक्ट और स्टमक दोनों एक्शन से ही इंसेक्ट के ओपर असर अंदाज होता है बागी मैं आपको बता चुका हूं कि ये इंसेक्ट पैस कौन दा स्पोट किल नहीं करता बलके उसकी जो कायटिन की प्रोड़क्शन इसको स्टॉप कर देता है जि कि हम different insecticides use करते हैं तो ये इनवार्मेंट के 북 सामया काफी असर अंदाज साब्यद होते हैं मतलब कि हमारे इनवार्मेंट को खराब करते हैं लेकिन leaf libron एक ऐसा insecticides है जो कि environmental friendly है और इसको ipm में भी आप यूज़ कर सकते ंऔर इसको बहुत ज्यादा यूज़ भी किया जाता यह एक broad spectrum insecticide है और बहुत सारी crops, vegetable और ornamental plants पे इसको यूज किया जाता है और अगर इसके हम dozerate की बात करें तो वो भी एक कम amount यूज होता है लीफिय निरॉन का जो कि हम किसी भी insect pest के अगेंस यूज करते है दोस्तो सम्टम ऐसा होता है कि जब हम different insecticide use करते हैं जैसा कि organophosphate, carbonates, synthetic parathrides और भी हम इसके साथ different category के जब chemicals use करते हैं तो सम्टम ऐसा होता है कि insect के अंदर resistant develop हो जाती है और जब किसी insect pest against resistant develop हो जाती है तो वो उसको kill करना या control करना काफी मुश्किल हो जाता है लेकिन leaf neuron एक ऐसा insecticide है कि जिसके against अभी तक किसी insect pest ने resistant development नहीं की और अभी तक जो है इसको काम्यापी के साथ इस्तमाल किया जा रहा है दोस्तो अब मैं आपको target crops के बारे में बताता हूँ कि कौन कौन सी crops के उपर आप इसको use कर सकते हैं तो जो most important crops हैं उनमें sugar cane, maize, orchards, cotton, vegetable और इसके साथ साथ बहुत सारे ornamental plants पे भी हम leaf neuron को use कर सकते हैं दोस्तो crops के बाद अगर insect pest के बात करूं तो इसमें भी बहुत लंबी list है जिसके against हम leaf neuron को use करते हैं उन insect pest में जो most important insect pest है उसमें army warm है, borrards, bugs, American ball warm इसके इलावा codling moth, vegetable beetles, maize borrard और termites के against हम leaf neuron को use कर सकते हैं दोस्तों अब मैं आपको dosage के बारें बताता हूं कि हम leaf neuron की कितनी dose कौन से insect pest के against use कर सकते हैं तो अगर मैं army warm के बात करूं तो आप leaf neuron के 200 ml को per acre के साब से use कर सकते हैं पर acre में mostly 100 ml यूज होता है तो आप 100 ml में 200 leaf neuron को dissolve करके पर acre crops पे आप spray कर सकते हैं cotton crops के उपर तो अगर vegetables की बात करें तो vegetables में भी जो dosage है वो same है इसके साथ इसके लावा tomato, potato, onion और दूसरी vegetables पे भी आप 200 ml पर 100 ml में dissolve करके आप इसको use कर सकते हैं दूस्तों citrus में भी leaf minder का काफी problem आता है तो अगर आप को citrus पे spray करना है तो उसमें आप इसका 62-80 ml को 100 ml of water में dissolve करके आप spray कर सकते हैं और यही same fruit crops पे भी है और यही same आपने fruit crop पे भी dosage रखना है जैसा के apple को पर codling moth का का काफी severe attack होता है और codling moth के against आप leaf and drown के 62-80 ml पर 100 ml में dissolve करके आप apply कर सकते हैं दोस्तो इसके अलाब आप बॉड़ल की बात करें तो यह एक लिटर की packing में ही या mostly market में available है और companies different हो सकती है लेकिन आपने इसका active ingredient देखना है और active ingredient देखकर आप किसी भी अच्छे brand का chemical लेके इसको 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 कर सकते हैं दोस्तो अलिफ निरोन के बारे में अगर कोई भी question आपके mind में हो तो आप वो comment box में पूछ सकते हैं मिलते हैं next video में तब तक के लिए अल्हाफिस अल्हाफिस